तो आयोध्या में राम मंदर में राम लाला की प्राण प्रतिष्ठा का कारिकरम कल संपन हो गया राम लाला की प्रतिष्ठा में रिलाइंस इन रस्तुईस के सीमडी मुकेश अम्बानी अपने पूरे परिवार के साथ शामिल हुए अमबानी परिवार ने हाथ जोड़ कर भगवान श्री राम का शिरवात लिया और उस दौरान मोकेश अमबानी ने कहा कि भगवान श्री राम आ रही है पूरा देश दिवाली मना रहा है कारिकरम के दोना अन्रोलैंस जीयो के चयर मैं आकाश अमबानी पतनी श्लोका के साथ राम मंदिर में मौजूद थे श्री राम नाम से जगमगाता दिखाए दिया खूपसूरत रगविरंगी रोशनी के जरिये इंटीलिया को सजाया गया जिसमें जैश्री राम और राम मंदर की चवी उभर कर सामने आ रही थी इस मौके पर अमबानी परिवार की तरफ से अन्न सेवा का आयोजन किया गया इंटेलिया के सामने हुए अन्नसीबा के कारिक्रम में बड़ी संख्या में लोगों ने प्रसाथ ग्रहन किया तो कल आयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा समारों में वी वी आई पी का जमावणा रहा और मुकेश आमबानी नीता आमबानी रख्यों के अधक्स आकाश आमबानी भी प्राण प्रतिष्ठा समारों में शामिल हुए राम की भक्ती में अमबानी परिवार भाव जिभूर दिखाई दिया दुό करोद निक्या वन लाक रुपय का धान दिया रिलाइंस इंडस्ट्रीज के चेर्मैन वोके शम्बानी ने कहा कि आज भगवान राम का अगमन हो रहा है 22 जनर्री को पुरे देश के लिए राम दिवाली होगी और रिलाइंस जीओ के चेर्मैन अकाश अम्बानी भी अपनी पतनिश लोका महता के साथ राम मंदर में थे और उन्होंने कहा कि यह दिन इतिहास के पन्नों में लिखा जाएगा इस इवेंट में अनन्द अम्बानी और राधिका मर्चंड भी मौझूद थी तो वहीं शम्बानी और उनके पती आनंद पिरामल भी मौझूद रहे है तो प्राण प्रतिष्टा के अतिहां सेक्षण में पूरा अम्मानी परिवार एक साथ नजर आया और यह तस्वीर आम देलते हैं यहां पर रामलला के दर पर पूरा परिवार और इस पल्क को काफी गौर्वार्वार्वित करदे ने बाव बताया गया आप देखेंगे कि कई बड़ी हस्तियां भी इस मौके पर मौझूद रहीं कि दशन करने के लिए मुकेश अंबानी पत्नी नीता अंबानी के साथ और बेटे आकाश और अनन्त अंबानी भी वौके पर मौझूद रहें तो अकाश अंबानी ने आपर पूजा इचनब भी की और साथ ही इस पल को इतिहास के पन्नों में दर्ज होने वाला इतिहासिक पल बताया केसी राम यहन को रहा हो, सी आराम, सी आराम